बहुत स्वागत आपके साथ मैं हूँ ललित प्रुजापती आज की कहानी एक बेहत ही दिव्य और अद्भुत मंदिर की है आपको उस मंदिर में जाना है भगवान की प्रतिमा के सामने खड़े होकर अपना दर्द बताना है और फिर चमतकार होगा खुद भगवान आपको समस्या से निकलने का हल बताएंगे वो भी लिख कर अब आपको लग रहा होगा कि कैसी बह्की बह्की बातें हो रही है हमने भी दावा करने वालों से यही कहा था लेकिन वो अपने दावे पर अड़िक रहे दावा करने वालों का कहना था कि संकट मोचन हनुमान का एक धाम है जहां कोई सिद्ध बावा जवाब नहीं देते बलके खुद बजरंग बली प्रतिमा में उताराते हैं एक एक कर सभी भक्तों की समस्या सुनते हैं और लिखकर उसका हल बताते हैं यही रहस्त सुल्जाने के लिए हम वहाँ पहुँच गए लेकिन महाजवाब पहले भक्तों ने दिया फिर उन्होंने जिन हैं राम भक्त शिरोमनी हनुमान कहते हैं ना बागेश्वर धाम महराज गुम गए हैं पती हैरान है और घर आ जाएंगे पर सत्रा दिन लगेंगे आशीवाद ना पंडोकर ताम सरकार आप अगस्त का दुमाद ठीक रहेगा मैं चाहता हूँ आप आएं ना कोई और सिद्ध इंसान उस धाम में संकट मिटाएंगे खुद संकट मोचन जिस बजरंग बली की सिद्धी पर ये बाबा लोगों को उपाय बताते हैं वही के स्री नंदन हनुमान अपनी इस मूर्ति में उतर आए आखों में दर्द भर कर दिल में करुणा लिए जिसने भी पुकारा उसका संकट दूर करने खुद आए हैं संकट मोचन जिसकी भक्ति में शक्ति है उसे यहां मुक्त मिलेगी जिसकी आवाज में आस्था है उसे बजरंग बली खुद लिखकर जवाब देंगे लेकिन ये कैसे मुम्किन है यह वाकई बजरंग बली की सिंदूरी लेखनी है या किसी क्यमिकल का खेल कहीं काघस पर जवाब प्रकट होना हाथों की सफाई तो नहीं हमने हर कोने पर कैमरा लगाया हर सवाल का जाल फेंका अप रही गूंज में हर शंका निशबत हो गई यह प्लेन पेपर सामने रखा और यह इस तरह से पूरा लिखा हुआ सामने नदर आ गया इंसान को परखा जा सकता है लेकिन भगवान को नहीं हम या कोई भी ऐसी जुर्रत नहीं करेगा लेकिन उस रहसमई चमतकार को समझना भी जरूरी था हमने कुछ वीडियो तो देखे थे लेकिन उसे बहुत जादा कुछ समझ नहीं आ रहा था चमतकार हुआ नहीं हुआ सवालों के जवाब बजरंग बली ने दिये या नहीं और दिये तो कागत पर लेखनी कैसे प्रकट हुई जवाब सही थे या नहीं ऐसी सारी शंकाओं का जवाब आपको कुछ देर में मिलने वाला है यहां हर संकट और भक्त के बीच खड़े हैं संकट मोचन हनुमार और उसका सबूत है इस मंदिर में लगते ये जैकारे और यहां जुटी भक्तों की भीव यहां आने वाला हर भक्त इस बात पर अटल है कि बजरंग बली इस मूर्ति में प्रवेश करेंगे हर भक्त का दर्द सुनेंगे और फिर लिखकर कश्ट निवारण का रास्ता दिखाएंगे लेकिन क्या वाकई ऐसा हो सकता है बजरंग बली के चमतकार के सबसे बड़े दावे की तलाश में टीम पहुँच गई राजस्थान के कोटा शहर नमस्कार मेरा नाम सुहेल है और मैं इस वक्त मौझूद हूँ राजस्थान के कोटा में इस मरुस्थल में ये नदी की धारा भी अपने आप में एक चमतकार है लेकिन आज मैं इस चमतकार की तलाश में नहीं आया हूँ मैं आया हूँ एक ऐसे चमतकार की तलाश में जिसको देखे बगेर यकीन करना almost impossible है कहा जाता है कि कोटा शहर में हनुमान जी की एक चमतकारी प्रतिमा है एक ऐसी प्रतिमा जो बिना कुछ कहे बिना कुछ लिखे आपको आपके सवालों का जवाब देती है एक प्रतिमा जो अपने आप कागस पर आपकी लिखी हुई सारी बातों को इबारत के तोर पर उतार देती है और आपके मन की सारी चिंताओं को एक कागस पर उकेर के आपके सामने रख देती है आप मन में कुछ सोचें और भगवान जान लें इसमें कोई चमतकार नहीं, वो भगवान है, जान ही जाएंगे लेकिन चमतकार इस बात में है कि वो लिखकर जवाब दे दे मंदिर कोटा शहर से 15 किलोमीटर दूर नान्ता में था थोड़ी देर के सफर के बाद हम मंदिर पहुँच के Language ke① बस्कार कि क्या हुँच । बाला जी फाला जी प्रचा बनाते हैakukan वाह बना ओलि क!. हम धरते हैं जमाते है तो आज प्रतिमा लिखते हैं? तो April जी लिखते हैं do rejast देख लीजे क्योंकि अब मैं यहां पर सारा रिकॉर्ड करूंगा इसलिए आए उगा यहां पर बिना जिजक बिना एक पल गवाय पंडिच जी ने पूरा चमतकार कैमरे में रिकॉर्ड करने की इजाजत दे दी पंडिच जी ने कहा कि डरे वो जिसके दिल में खोट हो बाला जी के इस दर्बार में सारी चुनोतियों से बाला जी खुद निपटते हैं चमतकार को समझने के लिए मंदिर के हर कोने को समझना जरूरी था मंदिर आबादी के बीच एक छोटी सी जगह पर बना था मंदिर ना विशाल था ना भव्य ववस्थाएं थी दर्वाजे के सामने ही गर्व ग्रे था उसके अंदर बजरंग बली की आदम कद प्रतिमा थी मंदिर में एक बात थी जो हमें बार बार खटक रही थी चमतकार की छोटी सी घटना पर भीडो मडाती है लेकिन इस दर्वार में सन्नाटा था ये बात समझ में नहीं आई अब कौन ची बेमारी नंचा काम उसका तुम्हारे प्लाना चीज़ का दोसे उसका आपाई बताते हैं नमांजी तो यह कौन-कौन से दिन होता है मंदिर के विस्थापकों ने बताया कि पहले बजरंग बली प्रत दिन लोगों को जवाब देती थे लेकिन बाद में यह समय कम कर दिया गया कि विले यह पर्चा सुबह आठ वस्रे लेके शाम को छे बज़े तक बनता था बीच में आराज हो गए वो उननों नो से बारा कर दी तुमत सिर्फ नो से बारा के बीच में ही इसा होता है उसके अलावा नहीं नहीं बिल्कुल नहीं कुछ नहीं उसके बाद पांती नहीं हम सोमवार को पहुंचे थे मंगलवार अगले दिन था हमने सोचा कि आज हम पूरे घटना करम को अच्छी तरह समझ लेंगे और फिर अगले दिन पूरी तैयारी के साथ हर कोने में कैमरा फिट करेंगे और देखेंगे कि कोरे कागज पर जवाब कैसे प्रकट हो जाता है इसलिए हमने चमतकार के हर हिस्से को समझना शुरू किये यह एक बाबा का सबसे बड़ा विश्व का एक सबसे बड़ा चमतकार है जो मने देखा है यह बाबा स्वेम सामने वाले क्या मन की भावना को पढ़के और पर्चे में उसका बड़कुल सुक्ष्म रूप में उत्तर देते हैं हमारा एक सिस्टम बना हुआ है कि जो आएग उसका नंबर नहीं भी आएगा तो भी उसका काम हो जाएगा एसा हमारा यहां का शिस्टम है फिर भी नारेल बादने के बातों भी जान बाबा की परचि को कागश पर लिखता है फिर उस कागश को नारियल के साथ हनुमान दरबार में बांद देता है पिर परची कटवा कर अपनी बारी का इंतजार करता है। जिसकी परची नहीं कटपाती उसकी मुराद भी यहां पूरी होती है। लटका देते हैं और फिर होता है चमतकार चमतकार क्या होता है जैसे ही उनकी मुराद उनकी मननत पूरी होती है तो यह जो नारियल बंदा हुआ है और बहुत मजबूती से हर नारियल बंदा हुआ है वो खुल जाता है नारियल अपने आप गिर जाता है और माना यह जाता है क अपने आप गिरते रहते हैं जगह बदलती रहती है खाली होती रहती है दूसरे लोग आके नारियल बांधते रहते हैं यहां भक्त यहां नारियल बांध तो जाते हैं लेकिन नारियल कब गिरेगा मन्नत कब पूरी होगी यह पता नहीं चलता वहीं पर्ची कटने के बाद जब फर्यादी को हनुमान जी के सामने जाने का सौभाग्य प्राप्त होता है तो बजरंग बली उसे तुरंथ जवाब दे देते हैं जिसके लिए पुजारी एक निश्चित किये गए तरीके का इस्तमाल करते हैं खाली कागज जेता सुप खाली कागज एक लगा दो बाद नो दो सेकेंड बाद ही आपको चपवा कर आपका जो बी सवाल जड़ाब है वह आपका मिल जाएगा जयसे आपने फुच्छ में मन में बोला अनुमान जी क्या जवाब देते हैं उसका फोलो करना आपको बसी जो भ तरीका ये है कि पर्ची कठवा कर भक्त लाइन लगा लिंग अपना नंबर आने पर फर्यादी गर्ब ग्री के बाहर बजरंग बली की मूर्त के सामने खड़ा हो जाएगा आँख बंद करके बजरंग बली को अपनी समस्या बताएगा उधर पुजारी गर्ब ग्री के अंदर सफेद कोरे कागज को मोड़ कर बजरंग बली की प्रतिमा के सीने पर रख देंगे और चंद क्षण में जैसे ही उसे खोलेंगे उसके अंदर हनुमान जी का जवाब लिखा दिखाई देगा दावा है कि हनुमान जी संकट से बचने का उपाए खाली कागज पर लिख कर देते हैं और जिसका भी जवाब आया उसकी जिन्दगी का उधार तै है लोगों का दावा था कि जिन बीमारियों के आगे दवाओं ने भी दम तोड़ दिया उन समस्यां को बाला जी यहां चुटकी बजा कर खत्म कर देते हैं कुछ समय पहले एक काम भाई थी हो आई उसके बच्चे नहीं हो रहे थे वो उसने पर्चा लगाया हमें पता निए बच्चे के लिए यह बाबा ने उसमें तुरल लिखके दे लिए कि इसके में यह कमी है और इस कमी को पूरा करने के लिए कोई भग्त संकट मुक तो होता है या नहीं यह चेक करने में तो कई हवते बीच जाएंगे इसलिए हमने उस चमतकार को छोड़ दिया हमें सिर्फ यह देखना था कि कोरे कागज पर जवाब अपने आप कैसे लिखा हुआ आता है और जवाब परियादी की समस्या से मेल खाता है या नहीं इस मंदिर में मंगलवार को सैकड़ो लोग आते हैं सैकड़ो लोग अपनी मननत मानते हैं और सैकड़ो लोगों की पाती खुलती है प्रॉबल्म यह है कि उन्होंने क्या सोचा था और पाती में क्या लिखा हुआ आया यह मेरे लिए जानना अवदेश ट्रस्टिट साती है और हमेशा एक्सपरिमेंट इन पर होते हैं तो आज भी एक्सपरिमेंट इन पर होगा और यह जो है नारियल पे बांद के और अपनी जो भी मननत है वो सोच के और उस नारियल को यहां पर चड़ाएंगे तो भहिया आप तयार है ऐसा चलिए तो बांदिये फिर आप यह अपना नारियल जो है यहां पर बांद दे रहे हैं और कल जब पाती खुलेगी तो गुरू जी से कहके इनकी पाती खुलवा ली जाएगी अब इनोंने क्या सोचा वो मैं भी आपको बता दूँगा और फिर कल हम जब वो पाती खुलेग हमने वेस्थापकों से अपना कागज रखने की बात करी कागज कोई भी ले आया ने वो तो कागज तो जिस यहां पर्दा के निचे राम बगवान की शैपी है न उसके निचे में नी पड़ागा पड़ा लगानी पड़ता है अच्छा अलग अलग व्यक्ते के गंदे पेपर आ जाए तो बावा नाराज हो जाए इसलिए एक जैस शिखते हैं कि आपने लिख करके दो नेहीं ने रख रखा देख़ो ना आपको विश्वास निःयों तो आप देख लो कि दौनु तरफ से ही दिखा देते हैं फिर तो आपकर वुष्वास कभि थो भी इत्युक्त कि रहाग कागश कोर्शू घगवान के पास अरखना पड पुजारी जी ने कहा कि अगर आपको शक है तो आप कागस को जितना चाहे जांच लें अगर कोई ट्रिक है तो यहीं पर होगी पड़ी पेपर का बंडल दिखाना पड़ेगा आपको एक बंडल हमको दिखाई है तो अगर कुछ भी होगा अब मैंने एकदम से मैंने इनको बताया नहीं था कि मैं ऐसा करने वाला हूँ यह बंडल मैंने ले लिया ठीक है अगर कोई इसके अंदर लिखावट होगी किसी ने कुछ लिखके छोड़ा होगा कोई मूर्ती बनाई होगी कोई डिजाइन बनाया हो नहीं देख आएँ कोई जबी किसी नहीं जाएक कोई से कही नहीं होगा हूँ जाएगा तो इस कित्स लीखक कोई बनाई होगा और यह बंडल कोई पीपर के इस बिंदा मै किनन दे में 58 नहीं होगी कहीं थी 172 혼y इना अजिसके अलावा भी जो दूसरे बंडल में हो तो हम दूसरा बंडल भी लेकर देख लेते हैं तो पता चल जाएगा अब इसके अलावा तो और काग़ज है hinा मंदिर के अन्दर आइए वह दूसरा वाला बंडल दीजिए अब मुझक़ कॉ पाती जिस से चलेगी वह बंडल भी ले लेता है तो अब तो पेपर और कहीं कोई नहीं है मंदिर का सारा पेपर हमने चेक कर लिया अगर होगा तो बस इसी के अंदर होगा जो कुछ भी होगा यह लिए इसी से पाती चल रही है इसी से पाती चलती है तो अगर पाती इस से चल किसी भी कागस पर कोई केमिकल नहीं लगा था हमारी समझ अब भी चंद सवाल पैदा कर रही थी हो सकता है कि गोरा कागस दिखाया जाता हो लेकिन चालाकी से उसे पहले से लिखे गए दूसरे कागस से बदल दिया जाता हो या फिर जब कागस को हनुमान जी के सीने से लगाया जाता हो तब गीला सिंदूर लगने से आड़ी टेड़ी लकीने बन जाती होंगी और उसे ही हनुमान जी का जवाब बता दिया जाता हो पुजारी जी ने कहा कि आप कल चमतकार का पूरा वीडियो शूट कीजेगा, आपकी सारी शंकाएं खुद बखुद खत्म हो जाएंगे. यानि आप जो भी होगा, वो कल होगा. उस वक्त जब बजरंग बली लोगों की समस्या का निवारण लिख कर करेंगे. झाल, कर दो जाएंगे.